Hello and welcome friends, मैं हूं Ravinder Madhan, founder and CEO of Cellcronic company. आज वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक इम्पोर्टेंट जानकारी भी दे देता हूं। यहां पर cellcronic ने अपनी एप्लीकेशन भी लॉन्च कर दी है। अगर आप एंड्रॉयड यूज़र हैं तो आप प्ले स्टोर के ऊपर जाकर cellcronic की एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। cellcronic की एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आप वहां से ईजिली cellcronic के प्रोडक्ट को ऑनलाइन बाय कर सकते हैं। आज cellcronic लॉन्च करने जा रहा है अपनी नई ऑफ ग्रिड सीरीज, जो कि है मैग्नम सीरीज। इस मैग्नम सीरीज के अंदर तीन इन्वर्टर कंपनी लॉन्च करने वाली है। इस सीरीज को आम आदमी के बजट में ध्यान रखकर लॉन्च किया जा रहा है। इस सीरीज के अंदर आपको 2.5 किलोवाट, 3.5 किलोवाट और 5.5 किलोवाट के तीन ऑफ ग्रिड इन्वर्टर्स देखने को मिलेंगे, जिसमें से जो पहले दो इन्वर्टर हैं मैग्नम 2.5 किलोवाट और मैग्नम 3.5 किलोवाट, ये दोनों होंगे 24 वोल्ट के अंदर, जिससे कि दो बैटरी के ऊपर ही इन इन्वर्टर्स को चलाया जा सकता है। उसके बाद जो इन्वर्टर है 5.5 किलोवाट, वो होगा 48 वोल्ट के अंदर, यानी कि 5.5 किलोवाट को चार बैटरी के साथ चलाया जा सकता है। आइए आज बात करते हैं 2.5 किलोवाट इन्वर्टर की, क्योंकि सबसे पहले कंपनी इसी इन्वर्टर को लॉन्च कर रही है। 2.5 किलोवाट इन्वर्टर आता है पावर फैक्टर वन के अंदर, जिससे कि ये पूरा 2.5 किलोवाट का लोड चला सकता है। अगर हम एयर कंडीशंस की बात करें तो 2.5 किलोवाट इन्वर्टर के ऊपर आप अपना एक डेढ़ टन का एसी चला सकते हैं और साथ में ही बचे हुए पावर से अपने घर का बाकी लोड भी चला सकते हैं। अगर हम यहाँ पर बात करें समरसीबल पंप की, तो एक डेढ़ एचपी का समरसीबल पंप हम चला सकते हैं और बाकी बची पावर से भी पूरा घर चला सकते हैं। अगर आप इस इन्वर्टर को मार्केट में मिलने वाले दूसरे ट्रांसफार्मर वाले इन्वर्टर से कंपेयर करेंगे तो वहाँ आप अगर पाँच के वी ए का इन्वर्टर भी लेकर आ जाते हैं तो आप उसके ऊपर डेढ़ टन का एसी नहीं चला सकते और वो पूरी आउटपुट भी आपको नहीं देता है, क्योंकि जो ट्रांसफार्मर वाले इन्वर्टर होते हैं वो सिर्फ सत्तर परसेंट पावर ही दे पाते हैं। यानी कि इधर से आपने हंड्रेड परसेंट दिया लेकिन उधर सत्तर परसेंट ही पावर आपको मिलेगी। तभी जो वो इन्वर्टर्स होते हैं वो के वी ए में बोला जाता है, किलोवोट में नहीं, क्योंकि किलोवोट में उनमें काफ़ी लॉस हो जाते हैं। और इस इन्वर्टर के अंदर कोई भी लॉस नहीं है, पावर फैक्टर वन के अंदर है, तो जितने का इन्वर्टर है उतने ही किलोवोट ये लोड उठाएगा। तो आज इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं सबसे पहले इस इन्वर्टर की अनबॉक्सिंग और उसके बाद इस इन्वर्टर के ऊपर लोड चलाकर। और एक ख़ास बात इस इन्वर्टर के अंदर और आती है, ये रियल टाइम में ही आपका जो सोलर की पावर है और जो बिजली की पावर है उन दोनों को मिक्स कर सकता है, जो कि मार्केट में मिलने वाला कोई और इन्वर्टर नहीं कर सकता है। अगर आप इस बजट में दूसरे इन्वर्टर देखेंगे तो उनके अंदर क्या होता है कि एक टाइम में एक ही सोर्स का यूज़ हो सकता है। अगर वो सोलर और बैटरी को मिक्स कर कर आपका लोड चला रहे हैं तो बिजली को नहीं पकड़ेंगे। अगर वो बिजली को पकड़ रहे हैं तो बिजली को डायरेक्ट बाईपास कर देंगे, तो उस कंडीशन में सोलर आपका सिर्फ बैटरी को ही चार्ज करेगा। यानी कि किसी भी कंडीशन के अंदर सोलर और बिजली दोनों मिक्स नहीं होंगी। तो इस इन्वर्टर के अंदर इस बजट में आपको ये खास बात भी मिल जाती है, जिसे बोलते हैं रियल टाइम शेयरिंग। तो ये सोलर और बिजली की रियल टाइम शेयरिंग कर सकता है और आपका लोड आसानी से चला सकता है। तो ये है हमारा बॉक्स जो कि काफ़ी कॉम्पैक्ट है। तो चलिए इसको पहले खोल लेते हैं। तो ये है हमारा इन्वर्टर। सबसे पहले अगर हम देखें तो इसके साथ हमें मिलता है एक यूज़र मैनुअल, एक केबल जो कि कम्युनिकेशन के काम आती है और एक पत्ती। तो चलिए पहले इसको हम निकाल लेते हैं। तो ये है फाइनली हमारा इन्वर्टर। आप देख सकते हैं इसका साइज काफ़ी कॉम्पैक्ट है और वाइट कलर के ये अंदर आता है और देखने में काफ़ी खूबसूरत है। अगर हम एसेसरी की बात करें तो cellcronic कंपनी सभी इन्वर्टर्स की तरह हर एक इन्वर्टर के साथ एसेसरी देती है। जैसे कि इस इन्वर्टर में आप देख पा रहे हैं आपको बैटरी केबल्स मिलती हैं, यहाँ पर आपको फाइव पिन कनेक्टर मिलता है और यहाँ पर आपको सोलर की केबल भी मिलती है और इसके साथ AC DC box भी कंपनी साथ में ही देती है, जिससे कि आपको इन्वर्टर परचेज़ करने के बाद मार्केट से कुछ भी एक्स्ट्रा परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये है हमारा AC DC box. यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर फीमेल फाइव पिन कनेक्टर दिया गया है जो कि मेल कनेक्टर से कनेक्ट हो जाएगा। आपको कुछ भी वायरिंग करने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम AC DC box की बात करें तो यहाँ पर एसपीडी सेपरेट दी गई है, क्योंकि अगर कल को कोई हादसा हो जाता है, एसपीडी जल भी जाती है तो बॉक्स को उससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर हम बॉक्स को ओपन करते हैं तो यहाँ पर हमें मिल जाती है सोलर की एमसीबी, इन्वर्टर आउटपुट की एमसीबी, न्यूट्रल बाईपास की एमसीबी और यहाँ से आप एसी इनपुट दे सकते हैं। न्यूट्रल बाईपास एमसीबी का ये फ़ायदा है कि अगर आपके घर पर सिंगल वायर की फिटिंग है, जो कि मोस्ट इंडियन घरों के अंदर होती है, तो आप इस न्यूट्रल बाईपास को उठा सकते हैं, तब आप इन्वर्टर को सिंगल वायर आउटपुट से ही चला सकते हैं। यानी कि आप इन्वर्टर से खाली फेज़ फेज़ ले सकते हैं, न्यूट्रल आपका बाईपास हो जाएगा। अगर हम इस इन्वर्टर के लोड उठाने की कैपेसिटी की बात करें तो वो है 2.5 किलोवाट, यानी कि ये 2.5 किलोवाट का इन्वर्टर है और पूरा ही 2.5 किलोवाट ये लोड उठा सकता है।
अगर इसके हम सोलर MPPT की बात करें तो इसके ऊपर हम साढ़े तीन किलोवाट तक के सोलर पैनल लगा सकते हैं। इसके अंदर जो MPPT आता है वो हाई वोल्टेज MPPT आता है, उसकी रेंज है 120 से साढ़े चार सौ वोल्ट, यानी कि आपको दो दो या तीन तीन के जोड़े नहीं बनाने हैं, सीधा एक ही स्ट्रिंग में नौ पैनल दस पैनल ऐसे आपके पैनल कनेक्ट हो जाएंगे। तो बहुत इजी इसकी सोलर की इंस्टॉलेशन भी हाई वोल्टेज की वजह से हो जाती है। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं इसके ऊपर लोड चलाकर।
यहाँ पर हमने inverter को लिथियम बैटरी के साथ इंस्टॉल कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है cellcronic की 24 वोल्ट लिथियम बैटरी, जो बहुत ही जल्द आपके लिए अवेलेबल हो जाएगी। ये भी same lithium iron phosphate technology पर बेस्ड है और इसे रैक माउंटेड बैटरी कहा जाता है, 24 वोल्ट 100 एच।
उसी के साथ यहाँ पर inverter को लगा दिया गया है और लोड के साथ भी कनेक्ट कर दिया गया है। तो अब हम आपको लोड चलाकर दिखाएंगे कि क्या ये एयर कंडीशन चला सकता है या नहीं। यहाँ पर आप inverter की स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि 1.96 यानी कि 2 किलोवाट के करीब लोड चला हुआ है, क्योंकि हमने एयर कंडीशन को ऑन कर दिया है। आइए डायग्राम को समझते हैं। यहाँ पर आप सोलर पैनल देख सकते हैं। उससे पहले पावर MPPT के पास गई है, MPPT से डायरेक्ट आपकी बैटरी चार्ज हो रही है और बाकी की पावर inverter के पास जा रही है। ये पावर आगे लोड की तरफ जा रही है और यहाँ से बिजली भी देखिए आप डायरेक्ट लोड के पास जा रही है। तो यहाँ पर ये दोनों पावर मिक्स हो रही हैं। आइए अब आपको दिखाते हैं। 222 वोल्ट है और ये फ्रीक्वेंसी है। अब यहाँ पर देखिए 201 वोल्ट सोलर से आ रही है अभी। उसके बाद देखिए 7.5 एम्पियर आ रहे हैं और 1.49 किलोवाट पावर सोलर से आ रही है और बैटरी में अभी कोई पावर नहीं जा रही, क्योंकि सारी पावर लोड को जा रही है, क्योंकि लोड ज़्यादा चला हुआ है, जितनी पावर सोलर से आ रही है उससे ज़्यादा। ये देखिए 79% लोड है और सोलर की पावर यहाँ जा रही है और जितनी 500 वोल्ट पावर बची है, मान लीजिए कि लोड है अभी 1.95 यानी कि 2 किलोवाट के करीब, तो सोलर से जो पावर आ रही है वो है 1.52 और बाकी की यहाँ पर बिजली मिक्स हो रही है। यही चीज़ मैं आपको समझाना चाह रहा था कि ये सोलर और बिजली दोनों को रियल टाइम में ही मिक्स कर सकता है, जो कि मार्केट में कोई दूसरा inverter नहीं कर सकता है।
तो देखिए हमने लोड काफ़ी बढ़ा दिया है, 2.62 किलोवाट का लोड इन्वर्टर के ऊपर लगातार चल रहा है और ये 07 यानी कि ओवरलोड का एरर अब देने लगा है, क्योंकि 2.5 किलोवाट का ये इन्वर्टर है, 2.5 किलोवाट से ऊपर अगर पावर जाएगी तो यहाँ पर 07 का ये एरर देगा। लेकिन इन्वर्टर अभी भी रन हो रहा है स्टिल, ये नहीं है कि इसने कट कर दिया है, 07 का एरर दे रहा है और उससे ज़्यादा का लोड उठा रहा है। अब आप देखिए 108% का लोड यहाँ पर चला हुआ है, 2.75 केवीए और 2.74 किलोवाट, क्योंकि केवीए और किलोवाट में इसमें कोई फ़र्क नहीं है। पावर फैक्टर 1 के अंदर इन्वर्टर आता है और पूरा लोड उठा लेता है, आपका एयर कंडीशन भी और बाकी का लोड भी, आपकी डेढ़ एच पी की मोटर भी और बाकी का लोड भी। तो यहाँ पर इस टेस्ट में होता है ये पास।
तो देखा आपने कितना ज़्यादा लाइट वेट ये इन्वर्टर है और कितनी आसानी से ये पूरे के पूरे लोड को हैंडल कर रहा है। अब बात आ जाती है कि आप इन प्रोडक्ट्स को कैसे ख़रीद सकते हैं। तो प्रोडक्ट्स को ख़रीदने के दो तरीके हैं, एक ऑनलाइन, दूसरा ऑफलाइन। अगर आप हमारे प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हैं तो आपको जाना होगा W W W dot cellcronic dot com पर। वहाँ पर जाकर आप हमारे प्रोडक्ट्स को आसानी से बाय कर सकते हैं, या फिर आप जाइए प्ले स्टोर के ऊपर और वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं cellcronic की एप्लीकेशन को, और उस एप्लीकेशन के थ्रू भी आप cellcronic के सभी प्रोडक्ट्स को बाय कर सकते हैं। अगर आप इन प्रोडक्ट को ऑफलाइन ख़रीदना चाहते हैं तो आप हमारे डीलर या डिस्ट्रीब्यूटर से भी परचेज़ कर सकते हैं। डीलर या डिस्ट्रीब्यूटर से परचेज़ करने के लिए आपको नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करना होगा। वहां से आपको आपके नज़दीक के डीलर और डिस्ट्रीब्यूटर की जानकारी दे दी जाएगी, या फिर आप हमें contact at the rate cellcronic dot com पर भी ईमेल कर सकते हैं, तो वहां से भी आपको पूरी जानकारी दे दी जाएगी। अगर आप हमें contact at the rate cellcronic dot com पर ईमेल करते हैं तो उसमें अपने लोड की रिक्वायरमेंट लिखिए, आपको कौन सा इन्वर्टर चाहिए वो लिखिए, और उसके अलावा भी अगर आपको कोई डाउट हो वो लिखिए। उसके बाद ऑफिस से आपको बैक कॉल आ जाएगी और आपको जो भी सोल्यूशन चाहिए होगा वो प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। तो बताइए कैसे लगी आपको ये वीडियो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो जल्दी से इसे लाइक कर दीजिए और साथ के साथ इसे शेयर भी कर दीजिए। Thank you very much.